नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि D3 गोल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, D3 गोल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और D3 गोल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि D3 गोल टैबलेट को लेते समय क्या क्या सामधानिया रखनी चाहिए, D3 गोल एक ब्रैंड नेम है, D3 गोल टैबलेट के अंदर सौर्ट कंपोजिशन कॉलेकलसिफेरोल 60,000 इंटिनाशनल यूनित होता है, वितामिन D3 को कॉलेकलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है, D3 गोल टैबलेट का उप्योग शरीर में वितामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है, वितामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, शरीर में वितामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, और शरीर में वितामिन D की कमी होने पर शर दीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज़े से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D भी बहुत ही जरूरी होता है। हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है। और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है। जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है। जिसकी वज़से धीरे-धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन D की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है. बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइथ भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और वितामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा औस्टियो मालेसिया होने पर औस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर D3 गोल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर टेरी मेरी हो जाती है और ओस्चियो मालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोपने के लिए भी डॉक्टर D3 गोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं. मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती हैं. क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती हैं. इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर विटामिन D और कैल्शियम की drops दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो सही डोज में D3 गोल टैबलेट को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में D3 गोल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन यदि किसी व्यक्ति को D3 गोल टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्यादा डोज में D3 गोल टैबलेट को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है, अब हम डिसकस करेंगे कि D3 गोल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, D3 गोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, D3 गोल टैबलेट एक चुएबल टैबलेट है, इसलिए D3 गोल टैबलेट को मुम में निगलने से पहले अच्छी तरह से चबा लेना चाहिए, D3 Gold Tablet को दूद या पानी के साथ लिया जा सकता है लेकिन D3 Gold Tablet को शाम के समय दूद के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. D3 Gold Tablet को सपता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और आच सपता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं और आच सपता बाद Dr. D3 Gold Tablet को महीने में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और छे महीने तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं D3 Gold Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको D3 Gold Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि D3 Gold Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए D3 Gold Tablet को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्ट्रॉल की जाच करवाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन D को लेना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए जरुरत पढ़ने पर Dr. Pregnant महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कम डोज में वितामिन D के सुप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है इसलिए Pregnant महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए D3 Gold Tablet को लेना रेक्मेंसेन नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका D3 गोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं